नमस्कार दोस्तों, Sarita ki Rasoi में आपका स्वागत है। तो देख सकते हैं ये हमने गोभी लिया है और गोभी को हमने अच्छे से कट करके और पानी में डाल दिया था, जो कि कीड़े वगैरह हों तो इसमें से निकल जाएं। गोभी को जब भी देखिएगा ना, वैसे तो फ्रेश लेते हैं और फिर भी अगर अच्छे से काट के देख लीजिएगा, उसके बाद भी आप लोग पानी में ज़रूर डालिएगा, क्योंकि कहीं न कहीं रह जाते। अगर नहीं हैं को, कोई बात नहीं, अच्छी बात है जब नहीं है तो। और आलू गोभी को हमने अच्छे से कट कर लिया है और आज आलू गोभी की बहुत अच्छी टेस्टी सब्जी बनाएंगे ग्रेवी वाली। तो उसके लिए हमने मसाले लिया है, जिसमें कि लाल मिर्ची पाउडर और नमक, गरम मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और देगी मिर्च। तो देगी मिर्च तीखी नहीं होती, वो कलर के लिए लेते हैं। और ये हमने दो टमाटर था बड़े साइज़ का, इसको भी बारीक बारीक काट लिया है। और एक प्याज था बड़ा साइज़ का, उसको भी अच्छे से हमने काट लिया है। तो इधर हम गैस की तरफ आ गए हैं और आज हम सब्जी कुकर में ही बनाएंगे। कुकर में अब बहुत अच्छा और गोभी गलेगा नहीं, इस तरह से हम आपको सब्जी बना के दिखाएंगे। बहुत लोग कहते हैं ना कि गोभी ऐसे कुकर में नहीं बनता है, तो हम आपको बना के दिखाते हैं। और तेल हमने सरसों का डाला है और उसके बाद हमने पचफोरन डाल दिया है तेल गरम होते ही। उसके बाद प्याज डाल देंगे। तो प्याज को हम भून लेंगे, तेल में अच्छे से इसको भून लेंगे। तो देखिए प्याज को अच्छे से तेल में डुबो दीजिएगा, फिर अच्छे से इस पर कलर आ जाएगा। और देखिए प्याज भुन गया है। अब हम इसमें ना गोभी डालेंगे। पहले गोभी को डालेंगे, आलू बाद में डालेंगे, पहले गोभी डालेंगे। गोभी को डाल के ना हम एक मिनट भून लेंगे। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि पहले गोभी डाल देंगे तो गोभी जल्दी गल जाएगा आलू के साथ, ऐसा कुछ नहीं होएगा। आप लोग देखते रहिए हमारी वीडियो पूरा और आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। देखिएगा हमारी गोभी जैसे है ना वैसे की वैसे ही रहेगी, बिल्कुल गलेगी नहीं। तो एक मिनट गोभी भूनने के बाद हमने आलू भी डाल दिया इसमें। अब आलू गोभी साथ में भुनेंगे और आलू गोभी को भी हम दो मिनट भूनेंगे अच्छे से। और गैस का फ्लेम ना हमने तेज़ कर रखा है। और कुकर में सब्जी बनाने में दस मिनट में सब्जी बन के तैयार हो जाती है। हमारा टाइम भी बचता है, गैस भी बचता है और सब्जी बहुत टेस्टी बनती है। तो देखिए गोभी और आलू भून गया है, तो इसमें हम टमाटर डाल देंगे।
और उसके बाद हम ये मसाले जो लिए थे, हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, नमक, गरम मसाला सब डाल देंगे इसमें। और इसी टाइम पे ना हम अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाले थे, पर वीडियो में आया नहीं मतलब दिखा नहीं पाई मैं। तो आप लोग ज़रूर डाल दीजिएगा अदरक और लहसुन का पेस्ट मसालों के साथ। तो इसको डाल के हम मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम कम कर देंगे और इसको भूनेंगे। कम से कम मसाला डालने के बाद आप लोग अच्छे से दो तीन मिनट भूनिएगा इसको चलाते हुए और ढकने की ज़रूरत नहीं है, खुले ही पकाइए इसको। और हरा धनिया डाल देंगे, इसको भी हम मिक्स कर देते हैं। कहते हैं ना सब्ज़ी में मसाले जितने भुनाते हैं उतने सब्ज़ी अच्छी बनती है और टेस्टी बनती है। तो हाँ ये बात सही है, मसाले को अच्छे से भूनिएगा बिल्कुल। और जब झटपट बनानी हो सब्ज़ी तो दस मिनट में आप लोग कुकर में बना के सब्ज़ी तैयार कर लीजिए। आप लोग इस तरीके से अपने घर में एक बार ज़रूर बनाइएगा, फिर कहेंगे हाँ टाइम भी बच रहा है। और आप लोग जब टाइम बचता है ना कोई चीज़ करने में तो बहुत खुशी मिलती है कि हाँ झटपट बन के तैयार हो गया। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा इसको। तो देखिए हम इस तरह से ना खुला पका रहे हैं इसको दिखाने के लिए, क्योंकि देखिए मसाले अच्छे से नीचे से भुना रहे हैं और तेल कैसे सब्ज़ी तेल छोड़ रही है धीरे धीरे और सब्ज़ी ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया। तो मसाले को अच्छे से भुनाने के लिए हमने थोड़ा सा पानी डाला था इसमें, बिल्कुल थोड़ा सा मसालों के साथ हमने नहीं डाला था क्योंकि उसी टाइम पे हमने टमाटर डाला था। और टमाटर डालने के बाद ना आप लोग तुरंत नमक तो हमने पहले ही डाल दिया था मसालों के साथ ही, लेकिन पानी मत डालिए क्योंकि ना पानी जान डालने से वो जो नमक का असर कम हो जाता है, टमाटर खड़े खड़े ही रह जाता है, गलता नहीं है। तो इसीलिए पानी बाद में ही डालिएगा, भूनने के लिए भी बाद में डालिएगा। तो देखिए अब सब्जी ने तेल छोड़ दिया था और हम इसमें ग्रेवी जितना हमें रखना है उतना हम इसमें पानी डाल लेंगे। तो हमने डेढ़ गिलास पानी डाला है।
और इसके बाद हम ना जो कश्मीरी लाल मिर्च लिया है ना, वो डाल देंगे। ये बस कलर के लिए होता है, सब्जी का या किसी भी चीज़ का कलर अच्छा लगता है देखने में थोड़ा, बस तीखा नहीं होता क्योंकि हमने तीखे के लिए मिर्ची अलग से डाल रखा था पहले। तो अब हम इस टाइम पे कुकर को कर देंगे बंद। और हमें थोड़ा ग्रेवी कम लग रहा था तो हमने डेढ़ गिलास में से ही थोड़ा सा पानी बचाया था, एक चम्मच के करीब, तो वो भी हमने डाल दिया था। और ये देखिए कुकर का ढक्कन लगा देंगे और देख सकते हैं सब्ज़ी बन के तैयार हो गई मेरी। तो देखिए सब्ज़ी को सर्व कर लेते हैं और बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनी थी, सबने खाई और इतनी तारीफ़ की ना, बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनी थी, बहुत सब्ज़ी अच्छी बनी थी। तो सबके मुंह से तारीफ़ सुन के ना एकदम दिल खुश हो जाता है। तो आप लोग देखिए गोभी कितना खड़ा खड़ा है और इतना हमने अच्छे से सब्जी को भूना था आप लोग के सामने देखिए। और गोभी कोई भी गोभी गला नहीं है, सारे साबुत साबुत खड़े खड़े हैं। और ये भी नहीं कि हमने बहुत बड़ा बड़ा काटा है, मीडियम साइज ही काटा है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं काटा है गोभी को। तो इस तरह से आप लोग भी अपने घर में आलू गोभी की ग्रेवी वाली सब्जी बनाइए, बहुत टेस्टी बनता है। तो देख सकते हैं आप लोग को हम पास से दिखाते हैं, सब्जी बहुत टेस्टी बनी है, देखने में भी बहुत अच्छी है। तो आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और हमारी वीडियो को हमेशा देखिएगा, इसके लिए बेल आइकन भी दबाइएगा। तो देख सकते हैं हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, धन्यवाद।